हेलो दोस्तों, तो आप लोग कैसे हैं? आज के इस वीडियो में जानेंगे कि ब्लीच इस्तेमाल करने से पहले किन किन बातों को ध्यान में रखना ज़रूरी होता है। दोस्तों, अगर आप मार्केट जाते होंगे या फिर पार्लर जाते होंगे तो आपको पता ही होगा कि ब्लीच क्यों इस्तेमाल किया जाता है। अगर नहीं पता है तो मैं बता देता हूँ। दोस्तों, ब्लीच लाइटिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है, अपने फेस को ग्लोइंग बनाने के लिए किया जाता है और बहुत सारे कामों के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, अगर आप भी ब्लीच इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप इसे पार्लर ना जाकर घर पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कुछ बातों को ध्यान में रखकर इसको इस्तेमाल किया जा सकता है। बहुत ईजी तरीके से इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में बताऊंगा कि कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं जिससे आपको कोई प्रॉब्लम भी नहीं होगा। तो चलिए गाइस, बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप पहली बार ब्लीच लगाने जा रहे हैं तो अपने फेस पे ना लगाकर पहले अपने हाथ पे लगाकर चेक कर लें। अगर आपके हाथ पे जलन नहीं होता है तो ये ब्लीच आपके त्वचा के लिए अच्छा है। अगर आपके हाथ पे जलन होता है तो आप इस ब्लीच को ना लगाएं, क्योंकि आपकी एक छोटी गलती से पूरे फेस को बिगाड़ सकते। दोस्तों, दूसरा बात ध्यान में ये रखना है कि जब ब्लीच लगा रहे हैं तो अपने आंखों के पास और होंठों पे इसको नहीं लगाना है। अगर गलती से लग भी जाता है तो उसको तुरंत पोंछ लेना है। तीसरा बात का ध्यान ये रखना है कि जब भी ब्लीच खरीदे तो किसी अच्छी कंपनी का खरीदे जो कि ब्रांडेड हो, जिसका रेटिंग अच्छा हो, जिसको लगाने के बाद हमारे त्वचा पे कोई साइड इफेक्ट ना हो, जो हमारे त्वचा के लिए परफेक्ट हो। ब्लीच को खरीदते समय उसकी एक्सपायरी डेट और उसकी गुणवत्ता देखना बहुत ज़रूरी होता है। अगर आप एक्सपायर प्रोडक्ट को इस्तेमाल कर लिए तो ये आपके फेस को बर्बाद कर देगा। ब्लीच को अपने चेहरे से उतार लेने के बाद हल्के गीले कपड़े से पोंछे, पूरी तरह से साफ हो जाने के बाद किसी अच्छे मसाज से अपने फेस को अच्छी तरह से मसाज करें, जिससे कि आपका फेस सॉफ्ट और मुलायम हो जाता है। तो गाइज, आज के लिए बस इतना ही। ये वीडियो आपको कैसी लगी? वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलिएगा। तो मिलते हैं कैसे ही वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।